दुर्लभ उल्कापिंड के टकराने से बना गांव, जमीन में मिले हीरे दोस्तों। एक किसी व्यास वाले यूरोलाइट के टकराने से हुआ ढाला उल्कापिंड संरचना का निर्माण। एक दुर्लभ उल्कापिंड के टकराने से मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में 18 साल पहले ढाला उल्कापिंड संरचना की खोज हुई थी दोस्तों। वैज्ञानिकों ने अब इस दुर्लभ उल्कापिंड का पता लगा लिया है। वर्ष 2005 में इस उल्कापिंड संरचना की खोज करने वाले इलाहाबाद विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक प्रोफेसर जे के पति ने लंबे शोध के बाद पाया कि यह संरचना यूरेलाइट नाम के उल्कापिंड के टकराने से बनी, जिसमें छोटे-छोटे हीरे भी मौजूद हैं। मध्य प्रदेश में ढाला एक जगह का नाम है दोस्तों, जहां यूरेनियम का भंडार है। इस क्षेत्र से यूरेनियम प्राप्त करने के लिए भारत सरकार के बड़े प्रोजेक्ट पर लंबे समय से काम चल रहा है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के भू एवं ग्रहीय विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक प्रोफेसर जे के पति ने वर्ष 2005 में ही यह खोज कर ली थी कि ढाला उल्कापिंड संरचना है, लेकिन यह पता नहीं लगाया जा सका था कि यह संरचना किस उल्कापिंड के टकराने से बनी है। इसके लिए बहुत ही महंगे और अत्याधुनिक उपकरणों की ज़रूरत थी। इस शोध में उनके साथ बर्न विश्वविद्यालय स्विट्जरलैंड के प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर आर्यावर्त आनंद जुड़े। उन्होंने क्रोमियम आइसोटोप सिस्टेमेटिक्स प्रणाली का प्रयोग किया, उल्कापिंड की पहचान करने के लिए सहयोग किया और शोध पर पता लगाया कि ढाला उल्कापिंड संरचना का निर्माण एक अत्याधुनिक दुर्लभ और आदिम प्रकार के धातुधारी उल्कापिंड यूरोलाइट के टकराने से हुआ था। मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित लगभग 11 किलोमीटर व्यास वाली ढाला उल्कापिंड संरचना पृथ्वी पर सबसे प्राचीन उल्कापिंड संरचना है दोस्तों। यह भूमध्य सागरीय भूमध्य सागरीय और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच अब तक की खोज की गई सबसे बड़ी उल्कापिंड संरचना है। 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से टकराया था उल्कापिंड दोस्तों।